Hello welcome back boys and girls to Ark God Console series. और भाई आज के इस एपिसोड में हम फाइनली टेम करने वाले हैं लेवल 10,000 के ग्रिफिन को। यस गाइस, और भाई उसके लिए फाइनली भाई बहुत मेहनत मेरे को लगी एक सुपर ग्रिफिन किबल बनाने के लिए, पर मैंने जो है भाई मेहनत सफल लाई हमारी और मैंने एक सुपर ग्रिफिन किबल बना लिया है। ये रहा देखो, यहाँ पे देखो सुपर ग्रिफिन किबल। अब भाई इसको बनाने के लिए ना मेरे को इतने सारे ग्रिफिन्स को टेम करना पड़ा, मैं तुम्हें क्या बताऊँ। देखो एक तो ये है हमारा ग्रिफिन और एक ये है, इन दोनों को मैंने ब्रीड कराया है और तब जाके मेरे को एक किबल मिला। और भाई इसके अलावा मेरे को और काफ़ी सारे ग्रिफिन्स टेम करने पड़े क्योंकि भाई मेरे को कोई भी पेयर मिल ही नहीं रहा था। एक ग्रिफिन यहाँ पे है हमारा एल ओ टी वाला, और भाई एक, एक, एक या फिर दो ग्रिफिन और है, वो पता नहीं कहाँ पे चले गए मेरे। बट हाँ फाइनली भाई अभी हमारा सुपर ग्रिफिन केबल बन चुका है, तो अब हम कर सकते हैं भाई टेम एक ग्रिफिन को। और भाई मैं अपना पूरा ट्राई करूँगा कि मैं मोराजर को टेम करूँ रिवाइव करा के। उसका इम्प्लांट मेरे को तो पता भी नहीं कहाँ पे है। ओके भाई ये रहा मोराजर का, अ, क्या बोलते हैं इम्प्लांट। भाई ये सब मैं मोराजर के लिए कर रहा हूँ इतनी मेहनत, वरना मैं इजीली जैसे मैंने ये वाले ग्रिफिन टेम किए वैसे मैं उसको भी मतलब किसी और ग्रिफिन को कर सकता था भाई, उसको बना सकता था लेवल 10,000 का, बट सिर्फ मोराजर के लिए भाई मैं ये सब कर रहा हूँ, ठीक है।
मगर क्यों?
ओके वो इस रुकावट के लिए खेद है, पर यार जिन लोगों को भी नहीं पता कि मोराजर कौन है, तो मोराजर मेरा सबसे पहला ग्रिफिन था जिसको मैंने गलती से अनक्लेम कर दिया था और फिर मुझे उसे मारना पड़ा ताकि मैं उसका इम्प्लांट ले सकूं। तो भाई इसीलिए मैं इतना ऑब्सेस्ड हूँ उससे। और हाँ गाइस यार कमेंट बॉक्स में तुम ज़रूर से मेरे को सजेस्ट करो कि आगे कौन सा डायनासोर टेम करना है ताकि भाई मैं कर सकूँ एक अच्छा सा डायनो टेम। अ, ठीक है भाई, I guess से मैंने सारी तैयारियाँ कर ली है। ये 54 तो ये इनफ रहेंगे मेरे हिसाब से भाई। और ट्रैप मेरे को एक लेना पड़ेगा, ट्रैप में ले लेता हूँ जिसके अंदर अपन लोग उसको फंसा कर टेम करेंगे ना ग्रिफिन को।
नहीं।
ओके भाई फाइनली अब अपने पास अपना व-, मोराजर वापस आ जाएगा। यार मेरे को काफ़ी याद आ रही है मोराजर की, इसीलिए भाई मैंने ग्रिफ सुपर, अब एक सुपर ग्रिफिन के बदले लेना तो मैं भूल ही गया। और मेरा एक लोता ग्रिफिन था वो, अब भाई उसको तो बचाना पड़ेगा ही ना, उस बिना उसके तो भाई ऐसे कैसे चलेगा, है ना।
अच्छा।
भाई तुम्हारे पास भी ना कोई ना कोई ऐसा डायनासोर होगा कि भाई जिसको तुम बहुत ज़्यादा पसंद करते हो। अगर भाई ऐसा डायनासोर है ना तो भाई अपनी यादें मतलब उसके साथ शेयर करो यार कमेंट बॉक्स में, मेरे को भी बताओ भाई कौन सा वो डायनासोर है जिसको तुम काफ़ी पसंद करते हो और क्या नाम तुमने उसका रखा है।
ओके।
भाई ये देखो एक मेरा ग्रिफिन ये रहा, ये मैं बोलता रहा हूँ भाई एक और ये रहा, देखो भाई कितने सारे ग्रिफिन्स है मेरे पास अभी भी। ये भाई बहुत सारे ग्रिफिन्स मेरे को टेम करने पड़े थे, तब जाके भाई मेरे को एक पेयर मिला था। तो भाई काफ़ी ज़्यादा मेहनत लग गई यार इस ट्रैप को लगाने में। थोड़ा सा एक प्लेस ग्लिची सी है यार इस ट्रिब्यूट टर्मिनल के ऊपर, तो थोड़ा तुम्हें भी टाइम लग सकता है, बट हाँ भाई यहाँ पे लग जाता है मतलब ये अपना ट्रैप। ओके तो अभी यहाँ पे जल्दी से यार बस इसको रिवाइव कराना है। मैं तो पूरी तरीके से एक्साइटेड हूँ भाई इसको दोबारा देखने के लिए। ओके 3 2 1, ओके हो गया भाई। अब मोराजर अपना होगा यार वापस से।
अच्छा।
अरे ये तो निकल गया ब्रो, कोई बात नहीं भाई, कोई बात नहीं, मारने दो इसको जिसको मार रहा है भाई। भाड़ में जाए सब, अगर मर भी गए ना मेरे को कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। अपन लोग तो मोराजर को लेवल 10,000 का बनाएंगे भाई। ओके मेरे पीछे आ रहा है, अब इसको ट्रैप करना है मेरे को बस। खुल जा भाई ट्रैप। अरे आ क्यों नहीं रहा है भाई, ये तो चालाक है बहुत। मेरे ग्रिफिन मार दिया इसने, but I do not even care भाई, मेरे को सिर्फ मोराजर से मतलब है, ठीक है। अभी मेरे को, मेरे पास मौका है इसको ट्रैप में ले जाने के लिए, वो मैं करूँगा अपने ट्रैनाडॉन से, क्योंकि इसकी हेल्थ भाई अच्छी खासी है, तो उसमें अपन को ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। आजा भाई। वेट कहाँ गया है, निकल गया क्या? अरे भाई ये निकल गया ना ट्रैप से। ओके ऐसे भाई मैं, मेरे को बाहर निकलना पड़ेगा। अरे मेरे को तो कुछ दिख भी नहीं रहा। गेट बंद हो भाई, गेट बंद हो, क्या कर रहा है गेट? ओके नाइस, अब अटक गया, इजीली अटक जाएगा अब। ओ भाई अपना ट्रैनाडोन भी निकल गया फाइनली भाई, हमने इसको अटका दिया है ग्रिफिन को अपने। मोराजर अब तो भाई, अब तो तेरे को कोई नहीं बचा सकता मेरा होने से। ये ले। अरे ये निकल कैसे जा रहा है ऊपर से
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
भाई? मैं इसको जाने नहीं दे सकता, भागने नहीं दे सकता भाई। ये इतना इंटेंस नहीं होना चाहिए था, but I don't know, but trap काम नहीं करा बिल्कुल भी
One extremely annoying shift later.
भाई। मोराजर को पकड़ने का गाइस अपना पहला ट्राई तो फेल हो गया यहाँ पे, बट अभी मैंने जो है एक ट्रैप बना दिया है उससे अलग। अब होपफुली भाई ये ट्रैप वर्क कर जाए, बट इसके अंदर एक दिक्कत है, वो नहीं है। ओके निकल सकते हैं अपन लोग इजीली भाई। अब मेरी पूरी की पूरी भाई उम्मीद है इस ट्रैप पे है, क्योंकि भाई मैं सही में मोराजर को पकड़ना चाहता हूँ भाई। ये कुछ ज़्यादा ही पावरफुल है, इसने मेरे जो है सारे ग्रिफिन्स को मार दिया है जो यहाँ पे थे, तो मेरे को इससे ट्रैनाडोन से इसको पकड़ना पड़ रहा है। आ रहा है ना भाई? ओके अटक गया।
Easy bro, easy, easily trap हो गया भाई। इतनी झंझट करने की तो मेरे को ज़रूरत ही नहीं थी। टोरपोर कितना है इसका भाई? काफ़ी सारा टोरपोर मैंने पहले ही चढ़ा रखा है हालाँकि इसको, हालांकि इसको, बट चलो भाई मैं बहुत खुश हूँ भाई, मोरासा मेरे को मिल जाए अगर। ये ले भाई जल्दी से, अब मेरा हो जा तू मोराजर। ये ले, भागने तो लगा है बट ये ऊपर से ना निकल जाए बस, मेरे को इस बात का डर है भाई। मैं तो इसके पीछे बजाए जा रहा हूँ भाई, देख रहे हो कहाँ मार रहा हूँ मोराजर को मैं। ओके इधर से अंदर घुसता हूँ भाई। ओ नोक हो गया, यस यस फाइनली भाई नोक हो गया अपना मोराजर। अब भाई थोड़े बस थोड़ा सा टाइम के बाद अपना हो गए। मैं तो बहुत खुश हूँ भाई, 686 लेवल का मोराजर भाई। भाई कितने प्यारी प्यारी मेमोरीज है भाई जो हम दोनों ने एक साथ बिताई है, है ना। ठीक है भाई, अरे मैं सूथिंग बाम नहीं है मेरे पास, मैं परचेज करना पड़ेगा मेरे को एक, ठीक है। ओ वेट, अच्छा भाई मेरे पास इसका इम्प्लांट था ना, और मैंने इसको पहले एक सूथिंग बाम दे के रखा था, तो ये भाई पहले से ही फिफ्टीन एक्स पे रखा है। ओके नाइस। इन केस अगर ये एक में टेम ना हुआ तो भाई अपन के पास और कोई दूसरा चारा नहीं है भाई, मेरे को इससे काम चलाना पड़ेगा फिर एलोसोरस के केबल से। तो मैं काफ़ी सारे भाई लेके रखता हूँ अपने पास, अगर ये ना हुआ तो भाई इसको खिला दूंगा मैं साथ के साथ, ठीक है। और भाई ये बहुत टाइम लेता है, मैंने सुना है टेम होने के लिए, so that is gonna be a thing, but still भाई मेरे को तो अभी इसको टेम करना है। इसका फूड लेवल तो बहुत ही कम, मतलब बहुत ही कम टाइम, मतलब बहुत जल्दी ड्रेन नहीं हो रहा ना। ए, तब तक काम करता हूँ भाई मैं, यहाँ की ना साफ़ सफाई कर देता हूँ, मतलब जो भी भाई यहाँ पे गंदे डा-, जानवर है उनको मार देता हूँ आसपास। ऐसा कोई गंदा जानवर मेरे को इस तरफ तो नहीं दिख रहा, इस तरफ देखता हूँ भाई। वहाँ पे एक चार्ली है बट यहाँ पे कोई नहीं है। Yes it's pretty safe right here I guess, that is enough भाई। अब तो मैं देने वाला हूँ उसको। हो सके तो भाई मैं वो लेवल अप गॉड कंसोल का यूज़ कर कर इसको लेवल अप करके जल्दी टेम करने की कोशिश करने वाला हूँ अभी। ये ले और ये ले भाई। डूड ये सही में बहुत टाइम ले रहा है, इसको लेवल अप करते हैं भाई। ओ हो गया, व्हाट, एक बार में हो गया? Dude are you, are you serious bro? भाई मोरास, मोरासर एक बार में टेम हो गया।
भाई सारे केबल मत खा जाइयो भाई। सुपर ग्रिफिन केबल भाई बाप चीज़ है भाई, मान गए भाई। सुपर ग्रिफिन केबल से खतरनाक चीज़ भाई मैंने नहीं देखी आज तक, पहली बार मैंने बनाया था भाई। ये देखो यार स्पीड गाइस, मोराजर टेम हो गया भाई साहब। ये भाई मेरा फेवरेट डायनोज है। 994 लेवल का हो गया ये। एक बार इसका डैमेज तुम्हें मैं दिखाता हूँ, चलो। वैसे तो मेरे को भाई इस पे यकीन है पहले से अच्छा ही करेगा डैमेज। कहाँ है वो पैची? ओके 455 हेल्थ है। ओके डैमेज नहीं किया ना इसने अभी तक। अरे ओके एक हिट लगा, 455 हेल्थ इसकी। अरे भाई मेरे को उतार मत यार, मैं देख नहीं पा रहा कुछ। ओके 180 कर दिया, अच्छा खासा डैमेज कर रहा है बट नॉट दैट मच। अभी भाई रुक जा, देखो ये गंदे जानवर आ गए ना एकदम से स्पॉन होके यहाँ पे, जैसे मैंने मारा। अभी भाई मैं इसको बेस पे, अरे रुक जा भाई मोराजर किसको मार रहा है अभी, रुक जा ना। ओके तो गाइज अभी ना मैं इसको बेस पे लेके चलता हूँ भाई, और उसके बाद भाई इसको लेवल 10,000 का बनाते हैं यार। इसको लेवल 10,000 का बनाने में जो ही मज़ा आएगा भाई, और तब मैं तुम लोगों को मिलता हूँ।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
Okay guys meet Morazar the level 10,000 griffin. भाई रेडी हो चुका है हमारा लेवल 10,000 का मोराजर। देख सकते हो आप भाई इसकी लेवल काफ़ी सारी इंक्रीज हुई है। और अभी यार बात करते हैं अगर इसके स्टैट्स में मैं बात करके तुम्हें दिखाऊँ एक सेकेंड, तो भाई अगर इसके स्टैट्स की अगर बात करें तो इसकी हेल्थ भाई बहुत अच्छे से बढ़ रही थी मोराजर की हेल्थ। इनफैक्ट भाई इसकी काफ़ी सारी हेल्थ जो है आपको यहाँ पे दिख रही होगी, आ, कितनी है, 1.5 मिलियन भाई इसकी हेल्थ है। और भाई ये काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ रही थी। और यार इसका स्टेमिना भी जो है काफ़ी अच्छी तरह बढ़ रहा था। बस इसका मिली डैमेज ने भाई मेरे को थोड़ा सा अपसेट किया, क्योंकि मैंने इसके मिली डैमेज में तकरीबन सात हज़ार पॉइंट्स, सात साढ़े सात हज़ार पॉइंट्स मैंने लगाए थे। बट जब भी भाई इसका मिली डैमेज 31,000 ही हुआ, और इसकी भाई मूवमेंट स्पीड तो पता नहीं कैसे बढ़ गई। और भाई जो मैंने गोल्ड चेन पहन रखी है ना, इसने भाई काफ़ी ज़्यादा इसके स्टैट्स को बूस्ट किया है, स्पीड भी, हेल्थ भी और स्टेमिना भी भाई बहुत बूस्ट किया है, बहुत फास्ट हो गया मोराजर। अभी भाई चलते हैं यार इसको टेस्ट करने और भाई देखते हैं कि कैसा कर रहा है भाई। काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है मुझे इससे, तो भाई देखते हैं अभी। ओके भाई यहाँ पे एक रेक्स है, इसकी कितनी हेल्थ है भाई, 6000 हेल्थ है और डेड। भाई कमाल का जानवर है यार। बाय द वे मैंने यार यहाँ पे एक अल्फा रैप्टर को देखा था, स्पॉन, स्पॉन हो रखा था वो यहाँ पे, पर वो अभी मेरे को फॉर सम रीजंस दिख नहीं रहा भाई यहाँ पे, पता नहीं कहाँ गया। ठीक यहीं पे था वो, हाँ ठीक इसी जगह पे था, पर अब भाई वो यहाँ पे नहीं है।
ओके दिखा मुझे, ये है ना भाई, ये रहा, ये रहा भाई अल्फा रैप्टर। इसकी हेल्थ मैं तुम्हें दिखाता हूँ। अरे भाई ये तो टूट पड़ा मेरे ऊपर। आ, ना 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 भाई, यही मेरे को सीन बुरा लगता है यार इन छुपके रैप्टर्स का। ओके अल्फा की हेल्थ भाई काफ़ी ज़्यादा है, थर्टी सिक्स के है मे बी। हाँ डेफिनेटली थर्टी सिक्स थाउजेंड हेल्थ है भाई अल्फा रैप्टर की हमारे। ओके तो इस इनको मारते भाई पहले छोटे जानवर को। चल निकल यहाँ से। ओके अल्फा रैप्टर पे कितनी गई है? एक सेकेंड, एक सेकेंड मेरे को देखने दो। मैंने एक हिट मारा अल्फा को। ओ भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छा डैमेज किया ना इसने। अट्ठारह हज़ार हेल्थ बची है भाई उसकी, और वो मुझे कितना डैमेज दे रहा है? वो तो कुछ भी नहीं दे रहा मुझे भाई। अरे इतना घटिया डैमेज दे रहा है। और ग्रिफिन्स का शायद डाइव डैमेज भी भाई बहुत ज़्यादा होता है, मैं तुम्हें दिखाता हूँ। ये डैमेज, अबे ये लगा ही नहीं बट। ओके बैठ के भाई मैं काफ़ी कम डैमेज कर रहा हूँ, बट खड़े होके काफ़ी अच्छा डैमेज कर रहा हूँ। ओके और अल्फा रैप्टर ख़त्म ही हो गया। ये लो भाई क्या क्या मिला मेरे को? 93 प्राइम मीट मिला ब्रो। प्राइम मीट तो अच्छा कलेक्ट करता है। और कुछ नहीं मिला क्या मुझे? हम्म इसका बैग भी नहीं है यहाँ पे, पता नहीं भाई और कुछ मिला नहीं शायद मुझे। अजीब सी बात है, मिलना तो चाहिए था। एक बार यार इसको कार्निवोर आइलैंड पे भी लेके चलते हैं यार, देखते हैं भाई। भाई मेरे को डर है इतना फास्ट है ना, मैं डाइव कर रहा हूँ कि मैं पानी में डाइव ना मार दूँ कभी। ये देखो भाई कितनी जल्दी आ गया। मेरे रॉक्स वगैरह भी स्पॉन नहीं हुए थे तब तक, डायनोज भी नहीं दिखेंगे, दो मिनट मेरे को रुकना पड़ेगा पहले। ओके अभी मेरे मे बी सब के सब स्पॉन हो गए होंगे। यहाँ पे भाई है कोई अच्छा सा जानवर जिससे मैं लड़ सकूँ? यहाँ पे तो नॉर्मल जानवर ही है भाई। इतनी अच्छी तरीके से यार इसको अपन लोग अभी तक टेस्ट कर नहीं पाए हैं, और मेरे को टाइम नहीं मिला भाई किसी टाइटनोसोर को ढूंढने का भाई, इन्हीं पे, इसलिए भाई हमें इन लंजू पंजू जानवरों पे ही हमला करना पड़ेगा। ओके मैं एक बार डाइव डैमेज इसका दिखाता हूँ तुम्हें ट्राई करके कैसा होता है। तो अगर तुम ऐसे जाओगे ना और तब हमला करोगे भाई, ये, ये जो डैमेज किया इसने बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है भाई। आ मैं तो गिर गया पानी में। मुराजर what is this behaviour? हाँ कहाँ गया ये? वो देखो भाई खुद कहाँ बैठा है चढ़ के। ओए इधर आ, नीचे आ भाई। काफी खतरनाक जानवर है यहाँ पे, मैं मरना नहीं चाहता ब्रो। ओके भाई रेक्स को मार दिया नल्ले कार्नो ने। इतने पावरफुल कहाँ से होने लगे कार्नोसोरस। ओके बॉयज, आज के इस एपिसोड के लिए भाई इतना ही रखते हैं। आज हमने भाई अपने मोराजर को वापस टीम कर लिया और भाई इसको अच्छे से हम एक और बार कभी आगे टेस्ट कर लेंगे। बट इसकी स्पीड देख रहे हो भाई तुम, दिखाता हूँ, ये देखो भाई, ये तो कुछ भी नहीं है भाई, इतना फास्ट है बिना किसी चीज़ के। तो हाँ यार अगले एपिसोड में भाई बताना मेरे को कि हम किसको टेम करें अगले एपिसोड में। तो भाई ठीक है, तो आज के इस एपिसोड में इतना ही भाई, बाय बाय।